दोस्तों आज हम आपके लिए लेके आए हमेसी फर्गूशन 35 ये बहुत ही पुराणा टेक्टर है जो पहले हमेसी फर्गूशन आते थे वह ही है टेक्टर है आज इसका रिव्यू करेंगे इसकी सारी चीज़ आपको दिखाएंगे इसकी कंडिशन दिखाएंगे आप देख यह उपर इसकी डीजल की टंकी और यह बैटरी साथ में यह ओयर वाड़े एर कलीनर के साथ आता है यह वाटर कूल्ड इंजन के साथ यह इंजन आता है यह इसका अल्टिनेटर बैटरी चार्ज करने के लिए और यह सामने की तरफ इसका रेडियेटर मोटी जाली के अंदर इसका radiator है और ये सामने वड़ा इसका axle non-adjustable axle के साथ ये टेक्टर है और ये इसका engine देख रहे हैं इसमें बोस कंपनी का pump लगा हुआ है ये नीचे इतरह आप इसमें गलासी देख रहे हैं और तीन cylinder ये engine है और ये इसका silencer और यह डबल फिल्टर के साथ जो है जिससे हमारे पंप की लाइफ और अच्छी चलती रहे और यह इसके गेर यह सामने आप देख रहे हैं यह इसके गेर तीन फॉरवर्ड एक रिवर्स के साथ यह टेक्टर आता है यह इसका हाई-लो का और यह इसका में जो इसका लीवर है और यह टेक्टर को रोकने के लिए इसका स्टेरिंग और सीट और यह जो इसके मुर्गाट देख रहे हैं आप पिछे की तरफ इन्होंने डोली निकालने के लिए काम में ले रख्या था यह हमने रुकवा के वीडियो बनवायने के लिए इनको रुकवा लिया काफी अच् बिडिया कॉजिशन लिवर ड्राफ लिवर का भी शैन्दा ट्रेक्टर पुराना ट्रेक्टर है नमस्कार जी यह कैसा है ट्रेक्टर बड़े आज़ी सभी काम रपना आपने कब लिया था यह मेरे पास हो कि 5-7-7 चालों पांसाथ से आप इसको लगाता रहे चांग सब्सक यह कितने लिया था आपने यहां पर लगा रखे आपने सोनीपत में अमरूद का लगा रखे और कुल मिला के कैसा जी टेक्टर बढ़िया काम कर रहा है दोस्तों यह थे इसके ओनर जुनों ने इसके बारे में बताया इसको चला के भी दिखाएंगे स्टार्ट करके दिखाए बोधी श्यांधार वाज टेक्टर की इस बोधी बोधी श्यांधार वाज टेक्टर की बहुत इस्यांदा टेक्टर है गजब का टेक्टर है पुराना टेक्टर है इन्होंने पुराना लिया था इनका बाग का काम है अमरूद के बाग जो है लगा रखे हैं उसमें स्प्रे भी करते हैं दोस्तों अगर आपको अमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें सब्सक्राइब करें अमारा चैनल है इ-r-s-o-n-u-m-o-r के नाम से बाकी हमारे दो चैनल और है हर टेक्टर की जानकारी हम देते हैं हमारे चैनल पर और भी बहुत सारे टेक्टर है हर कंपनी के टेक्टर है हर कंपनी के सूपर सीटर है जेसी भी मशीन है सारी जो वेराइटी की हमारे चैनल पर माल है कहने का मतलब है देसी बाजा में सारा अमारे चैनलों पर माल है सबी किसान भाई है वह बहुत बहुत धन्यवाद